हेलो एवरीबॉडी दोस्तों, आज हम सीखेंगे ब्रिटिश इंग्लिश और अमेरिकन इंग्लिश का डिफरेंस। दोस्तों, इंडिया में ऑफिशियली ब्रिटिश इंग्लिश चलती है, क्योंकि यहाँ पर एक ज़माने में ब्रिटिशर्स का शासन था। लेकिन अमेरिकन इंग्लिश शौक से बोलते हैं, क्योंकि अमेरिकन इंग्लिश स्टाइलिश लगती है सुनने में, बोलने में भी। ख़ास करके स्कूल जाने वाले लोग, कॉलेज जाने वाले जो स्टूडेंट्स हैं, वो अमेरिकन इंग्लिश में बोलना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो दोस्तों, ब्रिटिश इंग्लिश में कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनको अमेरिकन इंग्लिश में कुछ और कहा जाता है, या ब्रिटिश इंग्लिश में कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनकी स्पेलिंग अमेरिकन इंग्लिश में अलग हो जाती है। तो दोस्तों, आज आज की क्लास में हम कुछ ऐसे वर्ड सीखेंगे जिससे कि इनको सीख के हम अच्छी तरह से ब्रिटिश और अमेरिकन दोनों इंग्लिश को बोल सकें, दोनों को एंजॉय कर सकें। तो दोस्तों, बहुत ही यूज़फुल और इंटरेस्टिंग क्लास है आज की। आपको एंड तक पूरे वीडियो को ध्यान से देख के हर वर्ड को ठीक से सीख लेना चाहिए, जिससे कि आप इनको अच्छी तरह से यूज़ कर सकें। तो दोस्तों, आज की जो हमारी क्लास है उसका टॉपिक है, जो टॉपिक हम कवर करेंगे वो है ब्रिटिश वर्सेस अमेरिकन इंग्लिश, कि ब्रिटिश इंग्लिश के मुकाबले में अमेरिकन इंग्लिश में कौन से वर्ड्स इस्तेमाल होते हैं या क्या स्पेलिंग इस्तेमाल होती है। पहला जो वर्ड है दोस्तों, अच्छा दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैंने यहाँ लिखा है ब्रिटिश इंग्लिश, बी आर से ब्रिटिश और ई से इंग्लिश शॉर्ट में लिखा, और ए एम से अमेरिकन, ई से इंग्लिश। तो आप समझ गए, ये इधर ब्रिटिश इंग्लिश के वर्ड्स हैं, इधर अमेरिकन इंग्लिश के वर्ड्स हैं। तो दोस्तों पहला वर्ड है टॉर्च। अब जैसे अंधेरे में टॉर्च जलाते हैं हम, तो हम, हम इंडिया में टॉर्च ही बोलते हैं क्योंकि इंडिया में ब्रिटिश इंग्लिश चलती है। अब आपको अंतर समझ में आ जाएगा। अमेरिकन इंग्लिश में दोस्तों इसको बोलते हैं फ्लैश लाइट। जैसे आपको पूछना है कि टॉर्च कहाँ है, तो ब्रिटिश इंग्लिश यूज़ करेंगे तो बोलेंगे वेयर इज़ द टॉर्च, और फ्लैश लाइट अमेरिकन इंग्लिश बोले तो where is the flash light, इस प्रकार से यूज़ करेंगे, where where is the torch, where is the flash light. अच्छा दोस्तों, दूसरा वर्ड लिफ्ट। लिफ्ट में चढ़ते हैं हम कहीं ऊपर जाने के लिए, दूसरी ऊपर की कोई किसी मंजिल पर जाने के लिए। तो लिफ्ट को दोस्तों अमेरिकन इंग्लिश में बोलते हैं एलिवेटर। कई बार आपने देखा होगा कहीं लिफ्ट लिखा हुआ होता है, कहीं एलिवेटर लिखा हुआ होता है। इंडिया में तो मिक्स चल रहा है दोनों का, ब्रिटिश भी चल रहा है, अमेरिकन भी चल रहा है। जैसे फिल्म ब्रिटिश है, अमेरिकन है मूवी, तो हम कभी फिल्म बोल लेते हैं, कभी मूवी बोल लेते हैं, तो और हमको अंतर नहीं पता होता कि एक्चुअली कौन सा ब्रिटिश है कौन सा अमेरिकन है। ये डिफरेंस हमको ज़रूर पता रहना चाहिए। बोले हम कुछ भी, उसे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन डिफरेंस ज़रूर पता होना चाहिए। तो दोस्तों लिफ्ट को अमेरिकन में बोलते हैं एलिवेटर। और तीसरा जो वर्ड है दोस्तों वो है ये, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, फ्लैट और अपार्टमेंट। अच्छा दोस्तों, ये डिफरेंस जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अपने यहाँ अपार्टमेंट को लोग पूरी बिल्डिंग समझ लेते हैं कई बार तो, कि एक फ्लैट को फ्लैट कहेंगे दो या तीन या चार कमरे का, और जो पूरी बिल्डिंग है उसको अपार्टमेंट कहते हैं, जबकि ऐसा है नहीं। तो फ्लैट जो है दोस्तों वो ब्रिटिश इंग्लिश का वर्ड है और उसी के लिए अमेरिकन इंग्लिश का वर्ड है अपार्टमेंट, सेम मीनिंग है। उसके बाद दोस्तों लू, इसी को अमेरिकन इंग्लिश में बोलेंगे रेस्ट रूम या बाथरूम भी बोल सकते हैं आप। तो बोल, अगर बोलना है आपको I I want to go to the loo, तो आप बोल सकते हैं I want to go to the rest room या I want to go to the bathroom.
तो देखा दोस्तों आपने, लू को रेस्ट रूम कहेंगे। रबर और इरेजर बहुत ही इंटरेस्टिंग है। रबर जो मिटाते हैं पेंसिल से लिख के, लेकिन अमेरिकन उसको रबर नहीं बोलते, अमेरिकन उसको इरेजर बोलते हैं। अमेरिकन रबर का मीनिंग क्या समझते हैं आपको बता दूं मैं। अमेरिकन रबर का मीनिंग कॉन्डोम समझते हैं, कॉन्डोम जो होता है वो समझते हैं। तो इसलिए बहुत सावधानी से हमको बोलना चाहिए कि हम क्या बोल रहे हैं। तो रबर एंड इरेजर। उसके बाद दोस्तों पोस्ट, पोस्ट ब्रिटिश इंग्लिश का वर्ड है और अमेरिकन इंग्लिश उसको बोलते हैं mail. There is please check my post, आप बोल रहे किसी को कि देखो कोई लेटर तो नहीं आया, अमेरिकन बोलेगा प्लीज़ चेक माई मेल, कि मेरी मेल देख लेना ज़रा, कोई लेटर तो नहीं आया। तो पोस्ट को ही मेल बोलेंगे ब्रिटिश अमेरिकन। फुटबॉल, फुटबॉल का जो स्पोर्ट होता है दोस्तों, इसको अमेरिकन इंग्लिश में बोलते हैं सॉकर। अमेरिकन फुटबॉल किसी और गेम को ही, को ही बोलते हैं। तो फुटबॉल ब्रिटिश इंग्लिश है दोस्तों, अमेरिकन है सॉकर। उसके बाद दोस्तों नैपी, नैपी ब्रिटिश इंग्लिश और उसका अमेरिकन है डायपर। तो हमको डायपर यूज़ करते हैं अपने इंडिया में बहुत ज़्यादा, क्योंकि एड्स वैसे ही आते हैं डायपर, या फिर नैपी भी, नैपी में भी हैप्पी कोई ऐसा ऐड आता है टीवी पे। तो नैपी ब्रिटिश वर्ड है दोस्तों, डायपर उसका अमेरिकन वर्ड है। अब हम कुछ दूसरे वर्ड्स देखेंगे जो ब्रिटिश और अमेरिकन में क्या डिफरेंस है। ये दोस्तों बूट, और इसको बूट ब्रिटिश इंग्लिश में, अमेरिकन में हो जाता है ट्रंक। अच्छा, हम बोलते हैं डिक्की, बोलते हैं ना कार की डिक्की में, डिग्गी में है सामान है रख दो, सूटकेस रख दो। तो दोस्तों <laughs> एक्चुअली ब्रिटिश इंग्लिश में उसको बोलेंगे बूट और अमेरिकन इंग्लिश में बोलते हैं trunk. Get into the trunk, कि डिक्की में जाके छुप जाओ। तो इस तरीके से यूज़ करना है। लॉरी जो बड़ी सी गाड़ी होती है सामान ढोने के लिए, उसको अमेरिकन में बोलते हैं दोस्तों ट्रक। तो लॉरी को बोलेंगे ट्रक। ये था दोस्तों बूट और ये ट्रंक और ये है लॉरी और ये है ट्रक। अच्छी तरह से आप समझ गए। उसके बाद दोस्तों अब ये स्पेलिंग में थोड़ा सा प्रोग्राम, ये ब्रिटिश इंग्लिश में स्पेलिंग है। मैं समझता हूँ आजकल जो स्टूडेंट्स, खास करके जो छोटे बच्चे, उनको मालूम मालूम भी नहीं होगा कि ये भी कोई वर्ड होता है। ये ये वाला वर्ड सब लोग जानते हैं प्रोग्राम, क्योंकि कंप्यूटर में यही, मोबाइल फ़ोन्स में भी यही वाली स्पेलिंग आती है हमारे सामने, इंटरनेट पर भी यही यही वर्ड हमारे सामने आता है। हमको लगता है यही वर्ड होगा, बट एक्चुअली ये वर्ड है ब्रिटिश इंग्लिश का, P R O G R A double M E, programme, और इसको पढ़ेंगे प्रोग्राम। तो दोस्तों स्पेलिंग का डिफरेंस है। जैसे कलर होता है ना, C O L O U R, colour, ये ब्रिटिश इंग्लिश है, और अमेरिकन होगा C O L O R, colour, colour and colour. ये ब्रिटिश और अमेरिकन स्पेलिंग का भी डिफरेंस है, थोड़ा सा उच्चारण का भी डिफरेंस है। उसके बाद दोस्तों पेवमेंट, पेवमेंट जिसको फुटपाथ बोलते हैं, तो पेवमेंट ब्रिटिश इंग्लिश है, अमेरिकन में बोलते हैं साइड वॉक।
So pavement and sidewalk, ये डिफरेंसेस समझना है आपको ठीक से। तो उसके बाद दोस्तों इंडिकेटर, गाड़ी में इंडिकेटर, लेफ्ट टर्न लेना हो, राइट टर्न लेना हो, इंडिकेटर ब्रिटिश इंग्लिश है, अमेरिकन उसको बोलते हैं ब्लिंकर, ब्लिंकर। तो इंडिकेटर, ब्लिंकर, प्रोनाउंसिएशन। दोस्तों ब्रिटिश इंग्लिश में एंड में जो आर होता है उसका उच्चारण नहीं होता। अगर आर के बाद और कुछ नहीं हो, आर भी नहीं होता, मैं भी जैसे बोल रहा हूँ आर नहीं होगा, आर है प्रोनाउंसिएशन। और अमेरिकन इंग्लिश में आर को बोलते हो जीभ को मुंह के अंदर ऐसे मोड़ते हैं, आर करके बोलना चाहिए, you have to roll your tongue, R. तो उस हिसाब से मैं इसको पढ़ रहा हूँ। इंडिकेटर ये ब्रिटिश उच्चारण है, ब्लिंकर ये अमेरिकन उच्चारण है। आप उच्चारण सीखना चाहते हैं, उच्चारण के नियम सीखना चाहते हैं, फोनेटिक्स के रूल सीखना चाहते हैं, मेरे चैनल पर एक प्लेलिस्ट है जिसका नाम है learn English pronunciation and phonetics. उस प्लेलिस्ट में आपको प्रोनाउंसिएशन के ऊपर, प्रोनाउंसिएशन के रूल्स के ऊपर, फोनेटिक्स के रूल्स के ऊपर अनमोल वीडियोस मिलेंगे। आपको उन वीडियोस को देख करके प्रोनाउंसिएशन के रूल्स को सीखना चाहिए और अच्छी तरह से उच्चारण करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों विंड स्क्रीन जो सामने होती है गाड़ी की, जिसको साफ करते हैं, तो विंड स्क्रीन को दोस्तों अमेरिकन बोलते हैं विंड शील्ड। तो विंड स्क्रीन, विंड शील्ड, यही अंतर है। उसके बाद दोस्तों फुल स्टॉप, फुल स्टॉप डालते हैं हम सेंटेंस में। I am going to the temple, full stop. My the name of my my Manish is my friend, full stop. हम बोलते हैं फुल स्टॉप सेंटेंस को एंड खत्म करने के लिए, ये ब्रिटिश इंग्लिश है। अमेरिकन फुल स्टॉप नहीं बोलते, अमेरिकन इसको बोलते हैं period. I am going to the temple, period. Manish is my friend, period. तो फुल स्टॉप को पीरियड कहा जाएगा। अच्छा दोस्तों, पीरियड वर्ड का Spoken English में कैसे इस्तेमाल होता है या इंग्लिश कम्युनिकेशन में कैसे इस्तेमाल होता है, ये मैं अपने कुछ एक वीडियोज़ में बता चुका हूँ ये बात, मैं आपको फिर से रिपीट करके बता देता हूँ। जैसे आपको जब भी कहना हो, बस मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, बस बात ख़त्म हो गई, बस बात ख़त्म हो गई, समझ में नहीं आता। <laughs> तो जब ये भाव हो, समझ में नहीं आता, बस बात ख़त्म हो गई, तो आपको पीरियड वर्ड का इस्तेमाल करना चाहिए। I don't want to talk to you, period. मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता, बस बात ख़त्म हो गई। जब भी ये भाव आपका, बस बात ख़त्म हो गई, या इससे आगे मुझे कुछ सुनना ही नहीं है, मुझे बात ही नहीं करनी, तो आप सिर्फ एक वर्ड बोल के अपनी बात को कह सकते हैं, period. I don't want to sleep now, period. <laughs> ऐसे यूज़ करना है। आप लिख भी सकते हैं दोस्तों, अगर आप मेल लिख रहे हैं कोई अपने एम्प्लॉयज़ को, nobody should come late from tomorrow, period. कल से किसी को देर से नहीं आना चाहिए, बस बात खत्म हो गई। <laughs> तो पीरियड वर्ड इस्तेमाल करेंगे दोस्तों। फुल स्टॉप को पीरियड कहते हैं अमेरिकन इंग्लिश में। और उसके बाद दोस्तों पोस्टल कोड, पोस्टल कोड जिसको हम पिन कोड कहते हैं, postal index number code, pin code को ब्रिटिश इंग्लिश में पोस्टल कोड कहते हैं अब, और अमेरिकन में इसको बोलते हैं जिप कोड। तो ये डिफरेंस हमको पता रहना चाहिए, postal code and zip code. तो दोस्तों ये थे British words and American words. मुझे उम्मीद है कि आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी और इस क्लास के बाद आपको बहुत सारे वर्ड्स का ब्रिटिश एंड अमेरिकन वर्जन पता चल गया होगा। अच्छा दोस्तों, अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें जिससे कि आपके फ्रेंड्स को भी इसका बेनिफिट मिल सके। अगली क्लास में दोस्तों फिर ऐसे ही वर्ड्स मैं आपको ब्रिटिश एंड अमेरिकन के अच्छे वर्ड्स बताने की कोशिश करूंगा। अच्छा दोस्तों, अगर कोई भी ऐसा टॉपिक है जिस पर आप चाहते हैं कि मैं आपको एक वीडियो बना करके दे दूं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगर मुझे लगेगा कि वो वीडियो काफ़ी लोगों के लिए अच्छा साबित होगा तो मैं आपको उस पर वीडियो बना करके ज़रूर दूंगा। Thank you very much. I will see you soon. Bye bye.